हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं methi aalu की sabji. अगर ऐसे methi aalu बनाएँगे तो कभी भी कड़वी नहीं बनेगी आपकी सब्जी। तो चलिए recipe को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने एक बाउल में methi को धोकर काट के रख लिया है। यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के आलूओं को काट के रख लिया है। प्रिपरेशन के लिए हम जीरा लेंगे, हल्दी पाउडर लेंगे, लाल मिर्च पाउडर, कटी हुई हरी मिर्च, धनिया पाउडर और नमक ले लेंगे। मैंने पैन में तेल गरम कर दिया है। इसके अंदर सबसे पहले जीरा डालेंगे, कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है सब्जी में फ्रेंड्स। इसके बाद हम इसमें अपने कटे हुए aalu डालेंगे और आलूओं को चलाने के बाद इसको 70 परसेंट तक कुक करेंगे। इसके बाद हम यहाँ पर डालेंगे methi को और इसमें हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, हरा धनिया पाउडर और स्वाद अनुसार इसके अंदर हम नमक डालेंगे और सब्जी को अच्छे से चला लेंगे फ्रेंड्स। इसके बाद मैंने यहाँ पर गैस का फ्लेम लो कर दिया है और सब्जी को चलाकर इसको एक मिनट के लिए लिड ढक के रख दूँगी और सब्जी को यहाँ पर हम पकने देते हैं। एक मिनट बाद सब्जी चेक करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे aalu अच्छे से गल चुका है। इसको बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। सब्जी की खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है फ्रेंड्स। अगर मेरी बनाई recipe अच्छी लगी हो फ्रेंड्स तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना।